रतन टाटा के जाने से पूरा देश इस्तब्ध है दरसल बुद्भार को बीती रात या कहें देर रात रतन टाटा का निधन हो गया उम्र की वजह से जो बीमारियां परिशान करती है वो रतन टाटा को भी परिशान कर रही थी और वही इसकी वजह भी बनी लेकिन एक जो पल संसकार के लिए उन्हें ले जाए गया तब एक उससे पहले एक डॉग भी उनके दर्शन करने के लिए पहुँचा था काफी देर तक जो तस्वीर नजर आई है उसमें बेहत भावक वो डॉग नजर आ रहा है सलग राय की शायद वो आसू भी बहा रहा है और काफी देर तक वो डॉग पार्थिफ शरीर तक टाटा रतन टाटा की पार्थिफ शरीर तक रहा बताए जाता कि ये डॉग उन्हें गुआ में मिला था दरसल रतन टाटा को डॉग से बहुत प्यार था बहुत लगाओ था और यही वजह थी कि कई ऐसे प्रसंग हैं जो उनसे जुड़े लोग बताते हैं कि करीब 11 साल पहले की बात है जब ये डॉग गुआ में उन्हें मिला और उनके पीछे पीछे आने लगा और वहीं से फिर ये डॉग इसे वो अपने साथ ले आए और इस डॉग को नाम दिया गुआ केर टेकर बताते हैं कि ना इतना चाहते थे उनको तो एक बार तो ऐसा मौका भी आए जब प्रिंस चाल्स से भी उनकी मुलाकात इन्ही डॉग की केर की वजह से चूट गई थी और दरसल किवल एक और जो बात बहुत महत्पूर हैं डॉग से जुड़ी हुई दरसल किसी भी डाटा कंपनी के किसी भी दफ्तर कहें कि किसी भी फ और ये खुटता कम से कब भी 10-12 साल से अमरे पास है गोवा से लेके आया था हम लोग पिकनिक गया था तबी अभी अमरे गार्ड लेके आया था अभी तक को चल राच्चा का सा कुछ प्रॉब्लम है ये अभी 11 साल पहले है अपना जो सेक्रेटी गार्ड लेको नहीं लेके तक कि जो सबसे आलिशान होटलों में गिना जाता है होटल ताज होटल ताज की जितनी चेन हैं कहा जाता है कि उसमें भी किसी भी आवारा डॉग को अंदर जाने से रूका नहीं जाता था ये रतन टाटा का डॉग से प्यार ही जाहिर करता है और ये बताता है कि आकर किस से इन दोनों का जुड़ाओ रहा होगा रतन टाटा का और इस डॉग का ये तस्वीरें बताती हैं आखिर वो भावना कैसे एक इनसान और जानवर के बीच जुड़ जाती है आज ये डॉग गमगीन है रू रहा है दर्द की आंसू बहा रहा है